जिस तरीके से पिछले कार्यकाल में vasundhara raje जी ने जो योजनाएं rajasthan में चलाई थी, उन योजनाओं को ये निकम्मी बेकार rajasthan सरकार उनको लागू नहीं कर पाई। आज jaipur की अगर स्थिति देखें, द्रव्यवती नदी की वजह से हजारों लाखों लोग बीमार होकर कोरोना की चपेट में आकर कई तो चले गए, कई जाने की तैयारी में। इस तरीके की दुर्दशा इन्होंने करी। इतना बड़ा प्रोजेक्ट jaipur का जो हार्ट लाइन है, उस लाइन को आज इन्होंने ब्लॉक करके रख रखा है। ये दुर्भाग्य कि इस क्षेत्र के सभी लोग हम यहाँ खड़े हैं, इसके बिल्कुल 50 मीटर आगे द्रव्यवती नदी बहती है, उसकी दुर्गंध आपको अभी भी आ रही है। तो ये जो चीज़ें vasundhara raje जी के कार्यकाल की उपलब्धियाँ थी, जिस सरकार को वो पूरा ही नहीं कर पाई, ऐसी निकम्मी सरकार के लिए rajasthan सरकार जिस प्रकार से आपसी झगड़े में उलझी हुई है, तो लोगों को याद है vasundhara raje जी के कार्यकाल का समय, मंदिरों को, बड़े बड़े मंदिरों का हो, jaipur के, rajasthan के, हिंदुस्तान के इतिहास में जब माननीय राजपाल सिंह शेखावत यूडीएच मंत्री थे, तब उन्होंने पहली बार विधिवत तरीके से मंदिरों को हटाकर मंदिरों को दूसरी जगह जमीन देकर जेडीए पट्टा दिया और विधिवत तरीके से प्राण प्रतिष्ठित मूर्तियों को वापस प्राण प्रतिष्ठा करवाई। ये एक उपलब्धि पूरे हिंदुस्तान में अनुकरणीय है। और इन्होंने अलवर में शिवजी के मंदिर पर ड्रिल मशीन चलाई और बहुत जघन्य हत्याकांड हुए। जोधपुर में नृशंस हत्या करी गई, उदयपुर में कन्हैया लाल की। तो ये सब चीज़ें इसमें मतलब आप देखिए कि क्या चीज़ बचा हुआ है rajasthan को जिसको सुरक्षित कह सकते हैं। बहन बेटियां सुरक्षित नहीं, मंदिर यहाँ सुरक्षित नहीं, साधु संत यहाँ सुरक्षित नहीं, आत्मदाह कर रहे हैं। यहाँ विकास की जो गंगा वसुंधरा जी छोड़ के गए थे उनको इन्होंने क्रॉस कर दिया। तो लोगों में आक्रोश के साथ साथ वसुंधरा जी के प्रति अपनापन है।
जैसे विपक्ष की कभी काफ़ी पार्टियों के जो मैडम का निशाना है भाई, उन्होंने काफ़ी उनके कार्यकाल में काफ़ी कुछ नहीं किया, तो आगामी चुनाव में मैडम महिलाओं के लिए विशेष क्या करना चाहती है, युवा वर्ग के लिए क्या करना चाहती है? तो आप थोड़ा
युवाओं के लिए जिस प्रकार से हम देख सकते हैं कि जब से गहलोत सरकार बनी है अब तक एक भी एग्जाम इन्होंने बिना लीक किए हुए किए, जो कि अब तक की rajasthan की सरकारों में सबसे बड़ी विफलता गहलोत सरकार की है। एक भी पेपर ये बिना नेटबंदी के नहीं करते हैं, नेटबंदी करते हैं, उससे पूरा व्यापार समाज किस प्रकार से प्रभावित होता है हम समझ सकते हैं। रीट को ले लो, किसी भी छोटा से छोटा एग्जाम भी कराने में सफल तरीके से कांग्रेस सरकार पूरी तरीके से फेल है। तो सरकार परिवर्तन होने के बाद हम उनसे यही मांग करेंगे और यही उम्मीद होगी कि उनके नेतृत्व में एग्जाम तरीके से होंगे। बच्चों के जो दूर दूर से आते हैं, 500-500 700-700 किलोमीटर दूर से सेंटर आते हैं और फिर वो परीक्षा लीक हो जाती है, तो हम समझ सकते हैं कि एक परिवार उससे कितना डिस्टर्ब होता है। रही बात महिलाओं की, जिस प्रकार से हम देख रहे हैं इस समय rajasthan महिलाओं के अपराध के मामले में देश में सर्वोच्च है। उनके ऊपर किस प्रकार से पाबंदी लगे, अपराधी तत्वों को किस प्रकार से रोका जाए।
कांग्रेस सरकार की सबसे बड़ी विफलता तुष्टिकरण। ये जो हिंदुओं के खिलाफ तुष्टिकरण कर रहे हैं, हिंदुओं को त्योहारों के ऊपर धारा 144 लगाते हैं, डीजे नहीं बजाने देते, गलताजी में से कांवड़ के लिए डीजे नहीं बजाए जाते, जबकि वसुंधरा सरकार में हिंदू अपने त्योहारों को पूरे तरीके से मनाते थे। लेकिन अब जैसे ही कोई भारतीय या हिंदू त्यौहार आता है उन पर पाबंदी लगाई जाती है, 144 लगाते हैं। सालासर में इन्होंने राम दरबार तोड़ दिया, अलवर में शिव जी की मूर्तियां तोड़ दी। मतलब ये जो काम कलयुग रावण के दौर में, महाभारत में, राक्षसों के दौर में जो कार्य हो रहे थे वो आज कांग्रेस की इस कुशासन में हो रहे हैं।
अच्छा, rajasthan में किसानों के पास अभी जैसे उनके बच्चे हैं जो बेरोजगार हैं, काफ़ी पानी की समस्या है, तो उनके लिए मैडम आने वाले चुनाव में क्या नया करने वाली है?
मैडम ने पिछले कार्यकाल में ही ARCP की घोषणा कर दी थी, जो कि ईस्टर्न rajasthan कैनाल परियोजना है, जो पूर्वी rajasthan के 13 जिलों को आपस में जोड़ेगी, जिससे कि rajasthan का एक बहुत बड़ा क्षेत्र पानी की मांग को पूरी होगा, जिससे कि रामगढ़ बांध भी भरेगा और कालक बांध भी भरेगा। उसको गहलोत ने केंद्र और rajasthan के बीच में अटका रखा है, वो केंद्र के ऊपर टालते हैं, जबकि ये rajasthan की परियोजना है। और आप विश्वास मानिए कि ये वसुंधरा जी का ड्रीम प्रोजेक्ट है। जैसे ही सरकार आ गई ERCP पे काम होगा और पूर्वी rajasthan जो वापस हरियाली और फसलों के लिए किसानों का जो एरिया था वो वापस चमन हो जाएगा।
जैसे rajasthan के अभी प्रेजेंट में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी हैं, वो राहत भत्ता कैंप जगह जगह लगा रहे हैं महंगाई के हिसाब से, तो आने वाले मतलब मैडम का जो सेशन होगा उसमें मैडम किस प्रकार से इससे भी बेटर कुछ योजना लागू करेगी आम जनता के लिए?
ये राहत कैंप के नाम पे लोगों को, नागरिकों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। जो बिजली यूनिट में पहले सरचार्ज 145 आ रहा था, वो सरचार्ज आज 250 रुपये आ रहा है उन्हीं बिलों में, और उसी को वो दूसरे तरीके से शो करके राहत कैंप का नाम दे रहे हैं, जो कि वास्तविकता में राहत कैंप से कोई लेना देना नहीं है। ये चुनावी साल है, चुनावी बजट है, ऐसे ऐसे इन्होंने लॉलीपॉप जनता को दिखाए हैं जो कभी जीवन में पूरे नहीं हो सकते। मैं झोटवाड़ा विधानसभा में रहता हूँ, यहाँ के जब विधायक आए तो उन्होंने बोले हाई टेंशन को अंडरग्राउंड करेंगे। आज 5 साल बीत गए, हाई टेंशन तो अंडरग्राउंड हुई नहीं हुई, लेकिन वो कांग्रेस का विधायक अंडरग्राउंड हो गया। पिछले 5 साल में जनता ने उनको देखा नहीं। उन्होंने कहा कि पानी के लिए हम कई बड़ी बड़ी योजनाओं के लिए कहा, लेकिन अभी तक धरातल पर कोई भी काम नहीं हुआ।